दोस्तों, आज हम इन क्वेश्चनों को बड़े प्यार से सीखेंगे। ध्यान देना कॉन्सेप्ट को। जैसे ये a प्लस बी है तो ये जो ब्रेक होगा उसे a प्लस बी इसके बराबर अगर ये चीज ऐसी आ गई तो ये आंसर होगा। याद रहे, यहां प्लस है तो ये प्लस का सिंबल रहेगा, अगर यहां माइनस है तो यहां माइनस का सिंबल। बढ़िया से समझिए, जैसे इस क्वेश्चन को देखो, ये ब्रेक हुआ और एक बात याद रखना, यहां दो मैंडेटरी है, होना ही चाहिए। समझे, जैसे यहां दो ऑलरेडी है तो पांच गुणा छह, तो पांच छह का योग ग्यारह होता है, पांच छह का योग ग्यारह, यानी जो बड़ी वैल्यू है उसे पहले लिखेंगे और छोटी को बाद में। फिर से समझो, जैसे ये पंद्रह है तो पांच त्याए पंद्रह और पांच और तीन का योग आठ, तो क्या लिखेंगे, root five plus root three. जैसे यहां इक्कीस है तो सात गुणे तीन इक्कीस हो गया, तो यहां दस सात तीन दस, तो ये रूट सेवन माइनस का रूट थ्री हो जाएगा। कॉन्सेप्ट आपके सामने। अब आते हैं इस क्वेश्चन पे, ध्यान देना, यहां पहले हम दो बनाएंगे, तो जब हमने दो बनाया तो two into five root three हो गया। दोस्तों अगर आप गौर से देखेंगे, गौर से देखेंगे तो ये वैल्यू को अगर हम रूट में ले जाएंगे तो 25 इंटू रूट थ्री हो गया, और 25 और रूट थ्री का योग 28 हो गया, यानी 25 और 3 का योग 28 हो गया, क्योंकि ये और ये चीज ऐसे बना रहे हैं। तो 25 3 28, तो इसकी जो वैल्यू लिखेंगे हम वो क्या लिखेंगे, 5 प्लस रूट थ्री। अगर आपको सेशन पसंद आया, लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।